Hello friends, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 15 मई के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs को। अगर आप इस वीडियो की pdf फाइल चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको pdf उपलब्ध करा दी जाती है। और अगर आप घर पर बैठकर अपने एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल app की मदद ले सकते हैं, वहाँ पर आपको Free Study मटेरियल और साथ में प्रीमियम क्लासेस उपलब्ध कराई जाती हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे अपना कल का अभ्यास प्रश्न, जिसका उत्तर आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में देना होता है। और प्रश्न में आपसे कल पूछा गया था, खबर में रहे नेत्रावली वन्यजीव अभयारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नेत्रावली वन्यजीव अभयारण्य जो है ये गोवा राज्य में स्थित है। आगे हम देख लेते हैं डिटेल्स। नेत्रावली वन्यजीव अभयारण्य की अगर हम बात करें तो ये खबर में क्यों है? क्योंकि नेत्रावली अभयारण्य में पहली बार एक ब्लैक पैंथर को कैमरे में कैद किया गया है, इस वजह से ये अभी खबर में बना हुआ है। किस राज्य में है ये? तो ये गोवा में है। और अगर हम बात करें नेत्रावली वन्यजीव अभयारण्य के उत्तर में तो भगवान महावीर वन्यजीव अभयारण्य है और इसके दक्षिण में कोटिगांव वन्यजीव अभयारण्य है। तो इन दोनों का भी नाम आप याद रख सकते हैं, महावीर और कोटिगांव वन्यजीव अभयारण्य का भी, ये सब जो है गोवा में ही है। आगे देखते हैं, आगे हम देख लेते हैं 1 से 8 मई तक के महत्वपूर्ण दिवस, और आगे भी कुछ महत्वपूर्ण दिवस मैंने कवर किए हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस जो कि हम 1 मई को मनाते हैं। गुजरात और जो हमारा महाराष्ट्र राज्य है ये दोनों अपना स्थापना दिवस 1 मई को ही मनाते हैं। विश्व ट्यूना दिवस 2 मई को मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता दिवस हमने 3 मई को मनाया है। विश्व अस्थमा दिवस जो 2020 का ये 5 मई को मनाया गया, क्योंकि ये जो मई महीना का पहला जो मंगलवार होता है उस दिन मनाया जाता है। तो इस बार जो मई महीना का पहला मंगलवार था वो 5 मई को पड़ा है, इसलिए विश्व अस्थमा दिवस हमने 5 मई को मनाया। विश्व एथलेटिक्स दिवस हमने 7 मई को मनाया। विश्व रेड क्रॉस दिवस हमने 8 मई को मनाया। आगे देखते हैं कुछ और महत्वपूर्ण दिवस। विश्व थैलेसीमिया दिवस 8 मई को मनाया गया। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 9 मई को मनाया गया। और जो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस है ये मई महीने के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है, याद रखिएगा। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 11 मई, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 12 मई, विश्व परिवार दिवस हम 15 मई को मनाएंगे और विश्व दूरसंचार दिवस जो है ये हम 17 मई को मनाएंगे। आप आज कमेंट बॉक्स में मुझे अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस की थीम लिखकर बताएंगे। आगे देखते हैं, आगे हमारा पहला प्रश्न है आज का Current Affairs का, और प्रश्न आपसे पूछा गया जा रहा है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बने हैं मनोज आहूजा जी, याद रखिएगा। और मनोज आहूजा जो है ये अनीता बर्नवाल का स्थान लेंगे। यहाँ पे आप मनोज आहूजा जी की तस्वीर देख सकते हैं। आगे हम सीबीएसई के बारे में जानते हैं। तो सीबीएसई का पूरा नाम होता है central board of secondary education, इसे हम हिंदी में बोलते हैं केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, याद रखिएगा।
स्थापना हुआ था इसका उन्नीस सौ बासठ में, मुख्यालय अभी नई दिल्ली में इसकी। अध्यक्ष अभी मनोज आहूजा जी बन गए हैं। और इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है? तो जो हमारा मानव संसाधन विकास मंत्रालय है वो सीबीएसई का पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। और मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? तो वो है रमेश पोखरियाल जी, याद रखिएगा। और रमेश पोखरियाल जो जो हैं वो उत्तराखंड के हरिद्वार से लोकसभा सांसद हैं और हरिद्वार जो है ये गंगा नदी के किनारे है, ये भी याद रखिएगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2020 में भारत किस स्थान पर रहा? तो वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2020 का निकाला गया है, इसमें आपसे भारत का स्थान पूछा जा रहा है। तो भारत 2020 में चौहत्तरवें स्थान पर है। आगे हम डिटेल्स देख लेते हैं। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक जिसे इंग्लिश में बोलते हैं ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन रिपोर्ट, अगर हम 2020 की बात करें तो सूचकांक जारी किसके द्वारा किया जाता है ये आप पहले याद रखो। तो सूचकांक जो है विश्व आर्थिक मंच यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी किया जाता है। कुल कितने देशों का रिपोर्ट निकाला गया है यहाँ पर? तो 115 देशों का निकाला गया है। भारत 2020 में कौन से स्थान पर रहा? तो भारत जो है ये चौहत्तरवें स्थान पर है 2020 में, और इसे पिछले वर्ष भारत जो था वो छिहत्तरवें स्थान पर था, याद रखिएगा। पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर है स्वीडन, और लगातार तीन साल से जो है स्वीडन पहले स्थान पर ही है, याद रखिएगा। दूसरे स्थान पर स्विट्जरलैंड है और तीसरे स्थान पर फिनलैंड है, याद रखिएगा। और इस रिपोर्ट की अगर बात करें तो टॉप टेन जो कंट्रीज हैं ये सारे यूरोप के हैं, याद रखना। और ग्यारहवें स्थान पर उरुग्वे है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में उरुग्वे की राजधानी लिखकर बताएंगे और उरुग्वे जो है कौन से महाद्वीप में है वो भी बताना है आपको। विश्व आर्थिक मंच की अगर बात करें तो स्विट्जरलैंड में स्थित एक गैर लाभकारी संस्था है ये, और इसका मुख्यालय जो है स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है, याद रखिएगा। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, फीफा अंडर सेवेंटीन महिला विश्व कप भारत में कब आयोजित किया जाएगा? तो फीफा अंडर सेवेंटीन महिला विश्व कप की बात हो रही है और ये भारत में आयोजित किया जाएगा 2021 में। आगे देखते हैं डिटेल्स। तो फीफा अंडर सेवेंटीन महिला विश्व कप के हम बात करें तो कोरोना वायरस संक्रमण की वजह से फीफा अंडर सेवेंटीन महिला विश्व कप जो है अब अगले साल 17 फरवरी से 7 मार्च तक आयोजित किया जाएगा। पहले इस टूर्नामेंट का जो आयोजन है वो 2020 में होना था, 2 से 21 नवंबर के बीच। अब कब होगा? 2021 में होगा, 17 फरवरी से 7 मार्च के बीच में, याद रखिएगा। कितनी टीमें यहाँ पर हिस्सा ले रही हैं? तो यहाँ पे 16 टीमें पार्टिसिपेट करेंगी। और इसका आयोजन जो है भारत के 5 शहरों में किया जाएगा। वो कौन-कौन से शहर हैं? एक तो है कोलकाता, दूसरा है गुवाहाटी, तीसरा है भुवनेश्वर और चौथा है अहमदाबाद और पांचवा है नवी मुंबई। भारतीय फुटबॉल महासंघ की अगर बात करें, इसके अध्यक्ष कौन है अभी? तो इनका नाम है प्रफुल्ल पटेल, याद रखिएगा। और अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप जो है इसकी शुरुआत 2008 से हुई थी और इसका आयोजन जो है प्रत्येक 2 वर्ष के बाद किया जाता है। 2018 में इसका आयोजन उरुग्वे में हुआ था, याद रखिएगा। और यहाँ पे जीता किसने था? तो स्पेन ने यहाँ पर खिताब जीता था। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के सोहराई खोबर पेंटिंग को भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग प्राप्त हुआ है? तो सोहराई पेंटिंग किस राज्य से संबंधित है? तो यह झारखंड की, याद रखिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सोहराई पेंटिंग को। आगे देखते हैं कौन कौन से वस्तुओं को यहाँ पे जीआई टैग प्राप्त हुआ है। तो झारखंड की सोहराई खोबर पेंटिंग को और तेलंगाना के तेलिया रुमाल को भौगोलिक संकेतक जो रजिस्ट्री है उसके द्वारा भौगोलिक संकेतक यानी जीआई टैग दिया गया है, याद रखिएगा। झारखंड की सोहराई खोर पेंटिंग और दूसरा है तेलंगाना की तेलिया रुमाल। सोहराई खोर पेंटिंग की अगर हम बात करें तो यह झारखंड के हजारीबाग जिले में स्थानीय एवं प्राकृतिक रूप से विभिन्न रंगों की मिट्टी का उपयोग करते हुए फसल के मौसम एवं शादी समारोह के दौरान स्थानीय आदिवासी महिलाओं द्वारा प्रचलित एवं पारंपरिक एवं अनुष्ठानिक भीति कला है। और यह पेंटिंग जो है मुख्य रूप से जो हजारीबाग जिला है झारखंड का, वहाँ पर प्रचलित है, याद रखिएगा। अगर हम तेलिया रुमाल की बात करें जो कि तेलंगाना में जीआई टैग मिला है उसे, तो यह जो है सूती कपड़े में जटिल हस्त निर्मित प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है, जिसमें तीन विशेष रंगों लाल, काले, सफेद में विभिन्न प्रकार के डिजाइन एवं रूपांकनों का प्रदर्शित किया जाता है। और आगे देख लेते हैं जिन्हें हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है। तो हाल ही में मणिपुर का जो चा खाओ जिसे काला चावल बोलते हैं उसे जीआई टैग मिला है। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर का जो टेराकोटा है इसे भी जीआई टैग प्राप्त हुआ है हाल ही में। और तमिलनाडु का जो कदलाई मितई है इसे भी जीआई टैग मिला है। और जम्मू कश्मीर का जो प्रसिद्ध केसर है, तो इन सभी को हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है। तो सभी का नाम आप याद रखिएगा और कौन से राज्य से संबंधित है वो भी याद रखना है आपको। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने FIDE chess dot com online nations cup जीता? तो यहाँ पे जीता है चीन ने, याद रखिएगा। आगे देख लेते हैं डिटेल्स। अगर FIDE chess dot com online nations cup की हम बात करें तो विजेता यहाँ पे रही है चीन और उप विजेता रही है अमेरिका, याद रखिएगा। फाइनल में चीन अमेरिका को हराकर यहाँ पे खिताब जीती। चीन द्वारा अमेरिका के साथ खेला गया फाइनल मुकाबला दो दो के ड्रॉ पर समाप्त हुआ था। और यहाँ पे बाद में राउंड रॉबिन स्टेज में अंक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहने के कारण चीन को विजेता घोषित किया गया। इस टूर्नामेंट में भारत किस स्थान पर रहा? तो भारत जो है पांचवें स्थान पर रहा। और आपको ये भी पता होना चाहिए टोटल यहाँ पे छह टीमों ने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें से भारत जो है पांचवें स्थान पर है। टूर्नामेंट में भारत का नेतृत्व किसने किया? तो विश्वनाथन आनंद जी, जो भारत के महान चेस खिलाड़ी हैं, उन्होंने भारत का नेतृत्व किया। और विश्वनाथन आनंद जो है ये राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति हैं, याद रखिएगा। अगर आपसे कोई पूछे कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सबसे पहले किन्हें दिया गया था, तो है विश्वनाथन आनंद जी। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा चैंपियंस पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो चैंपियंस पोर्टल की बात हो रही है तो किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है ये?
तो ये लॉन्च किया गया है सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय के द्वारा, याद रखिएगा, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय। इसके भी मंत्री हैं नितिन गडकरी जी, और नितिन गडकरी जो है ये महाराष्ट्र के नागपुर से लोकसभा सांसद हैं, याद रखिएगा। कौन मिनिस्टर है अभी? नितिन गडकरी जी मिनिस्टर हैं, और ये कहाँ से सांसद हैं? तो महाराष्ट्र के नागपुर से सांसद हैं। और अगर स्टेट मिनिस्टर की बात करें, जो हमारा सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग मंत्रालय, इसके स्टेट मिनिस्टर हैं, उनका नाम है प्रताप चंद्र सारंगी, इनका भी नाम याद रखिएगा। आगे हम डिटेल्स कवर करते हैं। चैंपियन पोर्टल की बात करें तो किस मंत्रालय ने लॉन्च किया इसे? तो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय ने लॉन्च किया है, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं micro small and medium enterprises, याद रखिएगा। चैंपियन का अर्थ है creation and harmonious application of modern processes for increasing the output and national strength, यानी आधुनिक तकनीकी के सामंजस्यपूर्ण अनुप्रयोगों के साथ छोटे उद्योगों को राष्ट्रीय और वैश्विक स्तर पर सक्षम बनाने के मूल लक्ष्य के अनुरूप में इस पोर्टल को चैंपियंस नाम दिया गया है। उद्देश्य इसका है भारतीय एमएसएमईज जो हैं उनको राष्ट्रीय और वैश्विक स्तर पर सक्षम बनाने, गुणवत्ता हासिल करने और प्रशासनिक बाधाओं को दूर करने में ये मदद करेगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न हमारा, हाल ही में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन विपो का नया महानिदेशक महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो विपो के नया महानिदेशक कौन बने हैं वो पूछा जा रहा है। तो ये है डैरन टांग जी, याद रखिएगा। डैरन टांग है कहाँ के? ये सिंगापुर के हैं, याद रखिएगा, जिन्हें विपो का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। और यह पहली बार है कि सिंगापुर का कोई व्यक्ति जो है संयुक्त राष्ट्र एजेंसी का नेतृत्व करेगा। और विपो के अगर बात करें तो विपो के एशिया का पहला महानिदेशक बने हैं ये, याद रखिएगा, डैरन तांग सिंगापुर से हैं ये। और ये जो है एक अक्टूबर 2020 को छः साल की अवधि के लिए विपो का कमान संभालेंगे। तो कमान कब से संभालेंगे ये? एक अक्टूबर 2020 से। और इनका कार्यकाल कितने वर्ष का होगा? छः वर्ष का होगा, याद रखिएगा। और यह स्थान लेंगे फ्रांसिस गुर्री का, याद रखिएगा। अभी फ्रांसिस गुर्री जो है महानिदेशक है विपो की, बाद में डैरन टांग बनेंगे एक अक्टूबर 2020 में। आगे देखते हैं यहाँ पे वीपो के बारे में हम जान लेते हैं। वीपो का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, इसे हिंदी में बोलते हैं विश्व बौद्धिक संपदा संगठन। इसका स्थापना होता है उन्नीस सौ सड़सठ में, मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में, और अभी अध्यक्ष है फ्रांसीसी गुरी, और बाद में जो है डैरन तांग जी बन जाएंगे। सदस्य यहाँ पे टोटल एक सौ इक्यानवे हैं, और भारत जो उन्नीस सौ पचहत्तर में वीपो का सदस्य बना था, ये भी आपको पता होना चाहिए। और प्रत्येक वर्ष हम जो है छब्बीस अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाते हैं, इसे भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, हाल ही में भारत के किस पत्रकार को Deutsche Welle freedom of speech award 2020 से सम्मानित किया गया है? तो Deutsche Welle freedom of speech award 2020 का है, ये भारत के किस पत्रकार को मिला है? तो इनका नाम है सिद्धार्थ वरदराजन जी, याद रखिएगा, सिद्धार्थ वरदराजन को इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। और मुख्तार खान, चरणी आनंद और दार यासीन, इनको हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार मिला था, तो इनका भी नाम आप याद रख सकते हैं। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, हाल ही में फियर ऑफ गॉड पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसके लेखक कौन है? तो फियर ऑफ गॉड पुस्तक की बात हो रही है तो इसका लेखक आपसे पूछा जा रहा है, तो इसके लेखक हैं बोमदेवरा साई चंद्रवदन। याद रखिएगा लेखक का क्या नाम है, बोमदेवरा साई चंद्रवदन, और इन्हें वधान नाम से भी जाना जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं पुस्तक की तस्वीर फियर ऑफ गॉड। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के किस शहर में होम डिलीवरी के लिए डिजिटल भुगतान अनिवार्य हुआ है? तो भारत का ऐसा कौन सा शहर है जहां पर होम डिलीवरी के लिए डिजिटल भुगतान अनिवार्य हो गया है? तो यह है गुजरात का अहमदाबाद। आगे देख लेते हैं डिटेल्स। तो सभी होम डिलीवरी के लिए डिजिटल भुगतान करना अनिवार्य कहाँ किया गया है? तो ये गुजरात के अहमदाबाद में अनिवार्य किया गया है। और यह कदम क्यों उठाया गया? तो यह कदम जो है करेंसी नोट के माध्यम से फैलने वाले कोविड नाइन्टीन को रोकने के लिए उठाया गया है। इसके बाद अब शहर में सभी होम डिलीवरी सेवाओं का भुगतान जो है कैशलेस होगा, यानी डिजिटल भुगतान के जरिए होगा, यानी हम किसी को भी पैसे पेड नहीं करेंगे, मतलब डायरेक्ट नोट नहीं देंगे। डिजिटल भुगतान यानी जो भी आप गूगल पे यूज करते हैं, फ़ोन पे यूज करते हैं, उससे आपको पेमेंट करना होगा। अहमदाबाद के बारे में हम कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। तो अहमदाबाद जो है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ है। देश का पहला विश्व विरासत शहर है अहमदाबाद। अहमदाबाद में गुजरात का उच्च न्यायालय है। सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है ये भी गुजरात के अहमदाबाद में ही है। और दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम आपको पता हो जिसका नाम सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के नाम पे रखा गया है, ये भी गुजरात के अहमदाबाद में ही है। आगे देखते हैं, आगे अन्य हमारे जो महत्वपूर्ण समाचार होते हैं उनको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो हाल ही में अमेरिका के हास्य कलाकार जेरी स्टिलर का निधन हो गया, आपको पता होना चाहिए। इंटरनेशनल साइकिलिंग यूनियन द्वारा French cyclist Remy Di Gregorio पर प्रतिबंधित ब्लड बूस्टिंग हार्मोन ईपीओ यानी एरिथ्रोपोइटिन का सेवन करने के लिए चार साल का प्रतिबंध लगाया गया है। तो कहाँ के हैं ये साइकिलिस्ट? ये हैं रेमी डी ग्रेगोरियो और कहाँ के हैं ये? फ्रांस के हैं, याद रखिएगा। Associated chambers of commerce and industry of India, जिसे हम एसोचैम भी बोलते हैं, उसके द्वारा भारत और बांग्लादेश वर्चुअल कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया, ये पता होना चाहिए आपको। अगला न्यूज हमारा, प्रौद्योगिकी विकास बैंक और भारत उद्योग परिसंघ द्वारा संयुक्त रूप से एक डिजिटल सम्मेलन रीस्टार्ट का आयोजन किया गया। और किसके द्वारा स्टार्ट किया गया? प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड और भारतीय उद्योग परिसंघ के द्वारा, ये पता होना चाहिए आपको। रीस्टार्ट का फुल फॉर्म क्या है वो भी सुन लीजिए एक बार। रीस्टार्ट का फुल फॉर्म है reboot the economy through sciences technology and research translations. एक बार फिर से बोलता हूँ, रीस्टार्ट का पूरा नाम क्या है? Reboot the economy through science technology and research translations. और अगला न्यूज हमारा, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उसने दुनिया की पहली नर्सिंग रिपोर्ट जारी की है, ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे देखते हैं, आगे कल के प्रश्नों का रिवीजन है तो फटाफट रिवाइज कर लेते हैं हम। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है बारह मई को। किस राज्य सरकार ने एफ I R आपके द्वार योजना की शुरुआत की है? तो यह मध्य प्रदेश। किस भारतीय खिलाड़ी ने पहली बार फेड कप हट अवार्ड जीता है? तो यह सानिया मिर्जा जी। फीबा बास्केटबॉल विश्व कप दो हज़ार तेईस किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो ये तीन देशों में आयोजित किया जाना है, जापान, फिलीपींस और इंडोनेशिया। भारत के किस पैरा एथलीट ने संन्यास की घोषणा की है? तो यह दीपा मलिक जी। अगला प्रश्न, भारत ने पांच द्वीप देशों की सहायता के लिए कौन सा मिशन शुरू किया है? तो यह मिशन सागर। आप कमेंट बॉक्स में पांच द्वीप जो देश हैं जहां पर ये मिशन चलाया गया उसके नाम बताएंगे, कौन कौन से वो द्वीप देश हैं। भारत और मध्य एशिया के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब किसने जीता है? तो यह है कर्नाटक के बेंगलुरु में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, इसे भारत और मध्य एशिया का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा का खिताब मिला है। प्रिंस हैरी और मेघन मार्कल के जीवन पर लिखी गई पहली बायोपिक फाइंडिंग फ्रीडम के लेखक कौन है? तो दो लोगों ने लिखा है, ओमी स्कॉबी और कैरोलिन डुरंड ने। याद रखिएगा। हाल ही में कहां पर प्राणवायु कार्यक्रम शुरू किया गया? तो ये कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में शुरू किया गया है। आईसीएमआर किस कंपनी के साथ मिलकर कोविड नाइन्टीन के लिए पूर्ण स्वदेशी वैक्सीन विकसित करेगी? तो यह भारत बायोटेक। आगे देखते हैं, हाल ही में किसने उड़ीसा केंद्रीय विश्वविद्यालय हेल्पलाइन भरोसा का शुभारंभ किया? तो यह रमेश पोखरियाल जी। हाल ही में किस बैंक ने आरोग्य संजीवनी स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी शुरू की है? तो यह एसबीआई बैंक। आगे देखते हैं, आज का अभ्यास प्रश्न आपके लिए है, जिसका उत्तर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। प्रश्न में आपसे पूछा गया है, हाल ही में भारत के किस पैरा एथलीट ने संन्यास की घोषणा की है? तो आपका ऑप्शन है दीपा मलिक, साक्षी मलिक, शरद मलिक, दीपक मलिक। और जो भी उत्तर है, जो उस खिलाड़ी का यहाँ पे नाम सही है, उस खिलाड़ी के बारे में जितने भी आप महत्वपूर्ण बातें जानते हैं वो सभी आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। उन्हें कौन-कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, कौन से राज्य से है, कौन सा खेल वो खेलती हैं, सभी आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो आज का लेक्चर हमारा यहीं पे समाप्त होता है। अगर आप वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए डेली इस तरह के Current Affairs की वीडियो के लिए। और अगर आप pdf चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, साथ में हमारा जो मोबाइल app है उसे भी इंस्टॉल कर लीजिए। दोनों जगह आपको pdf बिल्कुल मुफ्त उपलब्ध कराई जाती है। तो आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you for watching video, thank you so much.